Hello friends, how are you all. आज हम बनाने वाले हैं हरियाली चटपटे आलू। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, बहुत जल्दी बनते हैं। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट कर लेते हैं हमारी आज की रेसिपी। सबसे पहले मैंने धनिया लिया है यहाँ पे अच्छे से वॉश करके, उसके बाद अदरक, लहसुन और तीन ग्रीन चिली ली है मैंने। ग्रीन चिली आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख लीजिएगा, जितना भी आप तीखा पसंद करते हो। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे नींबू का रस। एक नींबू का रस लिया है मैंने यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे मूंगफली है, ये भुनी हुई मूंगफली है, ये दो बड़े चम्मच ली है मैंने। इसके बाद हाफ़ टी स्पून यहाँ पे चीनी जाएगी और हाफ़ टी स्पून ही मैंने यहाँ पे नमक ले लिया है। उसके बाद थोड़ा सा पानी ऐड करके हम इसकी चटनी बना लेंगे। ये चटनी इस रेसिपी की जान है, इसी से हम हरियाली चटपटे आलू बनाने वाले हैं। देखिए हमारी इस तरीके की चटनी बन के रेडी हो चुकी है। बिल्कुल इक्वल बारीक चटनी पीसनी है हमने। मैं आपको इसका टेक्सचर दिखा देती हूँ। बहुत ज़्यादा लिक्विडी भी नहीं होनी चाहिए, इस तरीके की होनी चाहिए। तो अब मैंने यहाँ पे एक पैन ले लिया है, उसके अंदर मैंने जीरा डाल दिया है ऑयल में। जीरा जब हमारा क्रैकल होने लग जाएगा उसके बाद हम इसमें बॉयल्ड पोटैटो ऐड करेंगे। ये चार आलू हैं बॉयल किए हुए जिन्हें मैंने कट कर लिया है। इस तरीके से इसके अंदर ऐड कर देंगे और अच्छे से हाई फ्लेम पे हमें इन्हें भूनना है जब तक तो ये क्रिस्पी और रेड से नहीं हो जाते। तो चलिए इसे भून लेते हैं अच्छे से। इसे लगातार भी नहीं चलाना है, थोड़ी थोड़ी देर में हम चलाएंगे इसे। फ्रेंड्स, आपको याद दिला दूं, अगर आपको वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ उसे लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए आप देख सकते हैं अच्छे से आलू हमारे क्रिस्पी फ्राई हो चुके हैं। बस इसी स्टेज तक हमने इसे क्रिस्पी फ्राई करना है। अब हम यहाँ पे गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। गैस की फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद हम नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। जो हमने चटनी बना के रखी थी वो इसके अंदर हम ऐड करेंगे। सारी की सारी ऐड नहीं करनी है, दो या तीन चम्मच हम इसके अंदर ऐड करेंगे। और इसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर देंगे नींबू। ये बड़े साइज़ का नींबू है इसलिए मैंने हाफ़ नींबू लिया है। चाट बना रहे हैं तो थोड़ी चटपटी सी तो होनी ही चाहिए, तभी इसका टेस्ट आएगा अच्छा सा। नींबू डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। चटनी के साथ इसका फ्लेवर बहुत ही गज़ब का लगता है। अगर आपको इसमें दही डालनी हो तो आप दही भी डाल सकते हो, बट मुझे तो इसी तरीके से पसंद है तो मैं इसको इसी तरीके से बनाती हूँ। तो चलिए ये हमारी चाट तो ऑलमोस्ट बन के रेडी है। अब इसे हम निकाल लेते हैं एक बाउल में। बाउल में निकालने के बाद हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे कुछ और चीज़ें। आप यहाँ पे अपनी पसंद की चीज़ें भी ऊपर से ऐड कर सकते हो गार्निशिंग के लिए। लाइक आप यहाँ पे अनार के दाने भी ऐड कर सकते हो या जो भी आपको खीरा वगैरह पसंद हो वो ऐड कर सकते हो। बट मैं यहाँ पे इसको बहुत ही सिंपल तरीके से बना रही हूँ, तो जो घर पे अवेलेबल था मैंने इसके अंदर वो ही ऐड किया है सिर्फ।
अब मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी प्याज, बारीक कट किया हुआ प्याज ऐड कर देंगे। उसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर देंगे टमेटोज़, बिल्कुल बारीक बारीक कट किए हुए। धनिया पत्ती मैं इसके अंदर ऐड नहीं कर रही हूँ ऊपर से, क्योंकि ये धनिया की चटनी से ही बना है तो धनिया ऊपर से स्प्रिंकल करने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। आप यहाँ पे चाहो तो भुजिया सेव भी ऐड कर सकते हो, बहुत ही गज़ब का स्वाद लगता है। आई होप आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी।